सो और भाई लोग कैसे हो आप सब, स्वागत है आप सभी के एक और ब्रांड न्यू xiaomi MIUI के number 1 best customize and one of the best modification video series के ऊपर। एंड मैंने संडे वाले थीम के एपिसोड पे आप सबसे पूछा था कि आप AOD always on display के ऊपर वीडियो चाहते हो कि नहीं, तो आप सबने मेरे को बताया हाँ भाई एक always on display के ऊपर वीडियो बना दो। सो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा एक ऐसे एप्लीकेशन जिसे ट्राई करके आप अपने xiaomi device को बिना रूट किए किसी भी xiaomi phone पे always on display को एक्टिवेट कर सकते हो। सो गाइस चलिए फिर देख लेते हैं। So without any wasting time, let's roll the intro. So guys, this video was sponsored by VMOS। इस ऐप को यूज करके आप अपने एक ही एंड्रॉइड फोन पे एट ए टाइम दो दो OS को रन कर सकते हो। एंड ये जो आपका सेकंड ऑपरेटिंग सिस्टम या सेकंड OS होगा ये रन करेगा एंड्रॉइड लॉलीपॉप पे। एंड ये जो एंड्रॉइड वर्जन लॉलीपॉप है आगे जाके कुछ दिनों में अपग्रेड भी होगा मार्शमेलो पे, तो आप उसका अपडेट का भी इंतजार करना, उसमें काफी कुछ नया चीजें देखने को मिल जाएगा। एंड इस ऐप का और एक अमेजिंग फीचर जो कि मुझे लगा वो कि ये रूट एक्सेस, मतलब आपके फोन के बूट लोडर भी अनलॉक नहीं करना पड़ेगा, TWRP को भी फ्लैश नहीं करना पड़ेगा एंड बिना किसी प्रॉब्लम के आप सारे रूटेड ऐप को यूज कर सकते हो। जैसे अगर आप PUBG वगैरह हैक करके खेलना चाहते हो, मैं तो रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आप फन के लिए PUBG को हैक वगैरह करके खेलना चाहते हो तो आप VMOS को डेफिनेटली यूज कर सकते हो। एंड अगर आप VMOS के लुक एंड कस्टमाइजेशन देखोगे तो आपको ये पूरा स्टॉक एंड्रॉइड वाला आपको इसमें फील आने वाला है। यहाँ पर आपको एक फ्लोटिंग बबल भी देखने को मिल जाता है जिसे टैप करके आप काफी सारे फीचर्स को यूज कर सकते हो, जैसे एट ए टाइम दो दो OS को रन करना, टास्क बार को एक्सेस करना एंड नोटिफिकेशन बार को भी कंट्रोल कर सकते हो। So guys please check out first link in the description, see more about VMOS। So चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड भाई लोग सबसे पहले तो अगर आपको AOD always on display को एक्टिवेट करना है किसी भी xiaomi phone पे तो आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है ऑलवेज ऑन एमोलेड। इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा। सो डाउनलोड इंस्टॉल कंप्लीट हो जाने के बाद आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के साथ साथ आपको कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपको शो हो जाएगा। सो आपको यहाँ पर चार परमिशन को अलाउ करना होगा। सबसे फर्स्ट आपका जो परमिशन है वो है डिस्प्ले ओवर अदर्स ऐप का परमिशन, सेकंड आपका परमिशन जो कि है अलाउ मॉडिफिकेशन सिस्टम सेटिंग्स का परमिशन, एंड थर्ड परमिशन आपका फोन का परमिशन, एंड फोर्थ परमिशन आपका नोटिफिकेशन एक्सेस का परमिशन। इन चार परमिशन को अलाउ करने के बाद बस आपका काम खत्म। आपको यहाँ पर टैप कर देना है, यहाँ पर आपका एप्लीकेशन पूरी तरह से एक्टिवेट हो जाएगा। एंड अगर आप यहाँ पर वॉच फेस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर वॉच फेस के लिए काफी सारे प्रीसेट्स भी आपको देखने को मिल जाता है जिसे आप चूज कर सकते हो always on display के लिए। अगर आप जाते हो बैकग्राउंड पे तो आपको यहाँ पर काफी सारे बैकग्राउंड के भी प्रीसेट्स देखने को मिल जाता है जिसे आप अपने वॉच फेस पे ऐड करके काफी बेहतरीन दिखा सकते हो। एंड इस ऐप में आपको फॉन्ट स्टाइल चेंज करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है एंड डेट स्टाइल चेंज करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि मुझे काफी ज्यादा बेहतरीन लगा। एंड नीचे भी आपको काफी सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाते हैं जैसे ब्राइटनेस वगैरह, वॉच फेस वगैरह, सब कुछ यहाँ पर नीचे से भी काफी अच्छे तरीके से कस्टमाइज एंड डिजाइन कर सकते हो। एंड भाई लोग बस इस वीडियो में इतना ही था। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई है, ये एप्लीकेशन आपको पसंद आई है तो प्लीज भाई लोग इस वीडियो को एक लाइक किए बिना मत जाना, क्योंकि आपके एक लाइक से मेरे को बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलता है। एंड अगर आपने लाइक कर दिया है so thank you, thank you so much इसके लिए। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत सारा thank you. आपका दिन शुभ हो।